जैहिंद एवरीवन कैसे आप सब लोग डिजायर टुलेंड केस आई बी सीरीज में आपका स्वागत करता हूँ मैं हूँ आपका होस्ट सागर गुपता एक बार प्लीज कन्फर्म कर दीजिए कि मेरी वोईस आप तक पहुच पा रही है या नहीं फिशुरुवात करते हैं हम आज का प्रैक्टीज 0-3 जल्दी से बताईए मेरी वोईस क्लियर है या नहीं और आप सभी से में माफी चाहूंगा क्योंकि थोड़ा सा यहापे डिले हो गया है क्योंकि यहापे म्यूजिक वगेरा है यहापे बज रहा था उस कारण से जो वोईस है वो पूरी माईक है आपे ले रहा था इस कारण से में थोड़ा सा यहापे डिले हो गया है आपको बेसिकलि आप सभी को लोहरी की हार्दिक हार्दिक शुब कामना है ठीक है चलो clear है voice एक बार confirm कर दीजिए comment section में फिर शुरुवात करते हैं फटा-फट बताईए audible ठीक है चलिए तो जैसे कि आपको पता है कि हम लोग ने अब भी तक set 1 को काफी अच्छे से cover कर लिया है और set 2 को काफी अच्छे से cover कर लिया है अब definitely बारी है आपकी set 3 की ठीक है एक चीज मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा कि आपने set 1 और set 2 में क्या क्या कर लिया है ठीक है basically जो मेरा आपका target है मैं आपको 6 set यहाँ पर करवाने वाला हूँ ठीक है exam तक तो basically हर set में आपके 2 मन्त यहाँ पर cover करने की कोशिश की गई है ठीक है तो अगर आपसे IB पूरे साल के अगर current affair पूछ लेता है तो आपसे यहाँ पर I guess आप 12 से 13 current affairs तो definitely कर पाऊगे और अगर चीजों को relate कर लिया तो आप 15 भी कर सकते हो ठीक है तो basically हमारा यह target यहाँ पर होने वाला है ठीक है अगर हम बात करें आपसे कि आज यह जो set 3 है इसमें हम लोग अगस्त के भी current affairs करेंगे September के भी करेंगे तो please इस वीडियो तक end तक बने रहिएगा और practice बिलकुल आप करिएगा ठीक है चलो एक बार comment section में बता दीजिए ready हो या नहीं चलिए शुरू करते हैं हम लोग first question से जल्दी से comment section में बताईए कि world tourism day कब celebrate किया जाता है 26 September, 27 September, 28 या फिर 29 September जल्दी से comment section में बताईए बहुत important question है अगर मैं आपसे बात करूँ ये direct question आपसे CDS में भी पूछा गया था ठीक है चलो जल्दी से बताईए world tourism day कब celebrate किया जाता है जब तक आप मुझे बताएंगे मैं इसकी theme भी आपके साथ share करना चाता हूँ इसकी इस बार की जो theme थी इस बार की theme आपकी थी tourism and green investment प्लीज इसकी theme भी याद रखिएगा बहुत important है और important day भी है ठीक है global tourism index में भारत की rank क्या रही थी देखते हैं कौन यह answer कर पाता है तो भारत की आपकी global tourism index में rank रही थी 54th number ठीक है चलो कुछ मैं आपको एक बार index बता देता हूँ जो बहुत important है आपके exam के लिए एक बार उनको भी यहाँ पे cover कर लेते हैं ठीक है आप मुझे बताईए hunger index की क्या rank थी भारत की ठीक है hunger index की थी आपकी one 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 और यह कितने dimensions पे आता है यह आता है आपका चार dimensions पे ठीक है अगर आपसे exam में पूछ ले human development index में भारत की rank क्या थी जो की आपका UNDP हापे देता है ठीक है तो यह थी आपकी 132 ठीक है basically जो यह मैंने बता रहा हूँ आपको hunger index, innovation index, hdi यह सारे आपके पहले भी IB के exam में पूछे गए हैं ठीक है इसलिए मैं आपके साथ यह सारे index share कर रहा हूँ ठीक है एक index और मैं आपको बताता हूँ pension index ठीक है pension index यहाँ पे launch किया गया था तो pension index में भारत की rank थी आपकी 45 नमबर पे एक और index में आपको बताना चाहूँगा अब भी हाली में एक report आई थी यह index नहीं है एक report है aging report आपको बताना है कौन सा state सबसे ज़्यादा यहाँ पे बुड़े लोगों का यहाँ पे बन रहा है ठीक है तो वो बन रहा है आपका कैरला यह question तो आने वाला है क्योंकि यह report ब रैंक थी आपकी 132 पेंशन इंडेक्स में आपकी 45 aging report में आपका top पर है कैरला जिसमें सबसे बुड़े लोग यहाँ पे शामिल होने वाले ठीक है चल ठीक है देखो इंडेक्स कौन सी organization करती है बस आप यह याद रख लो SDI का बहुत important है SDI करती है SDI index आपका आता है UNDP के त पाओगे ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं next हम question की तरफ बढ़ते हैं आपको बताना है कि अब भी हाली में world का दुनिया का सबसे deepest और largest underground laboratory कहां पर यहाँ पे inaugurate की गई है चाइना, इंडिया, एजिप्ट या फिर रशिया comment section में जल्दी से मुझे बताईए कौन सी country में की deepest आपकी physics की मतलब telescope है आप यह समझ सकते हैं एक यह laboratory है आपकी दुनिया की सबसे deepest और सबसे बड़ी तो कहां पर की गई है अंसर कीजिए जल्दी से यह की गई है आपके चाइना में most of the student answer सही कर रहे हैं बिल्कुल सही तो यह की गई है आपके चाइना में अच्छा चाइन कि अगर मैं आपसे बात करूँ आपको पता होगा belt and road initiative के बारे में यह किसका है यह आपके चाइना का आप मुझे यह बताइए कि कौन सी country ने यहां से withdrawal कर लिया है देखते हैं कौन इसका अंसर कर पाता है कौन सी country ने इसमें से withdrawal कर लिया है और मोधी जी की काफी अच्छी वो friend है आप अंसर करिए मैं आपको बताता हूँ फे ठीक है अच्छा withdrawal से एक चीज याद आती होगी आपको अंगोला ठीक है अंगोला यह वही country है जिसने अब भी हाली में ओपिक में से यहाँ पे withdrawal कर लिया गया था तो यह question तो आपका confirm है और एक Egypt वाला question भी आपका confirm है व आपको पता ही होगा Asian Games host किया था और पेरा Asian Games भी आपका host किया गया था ठीक है तो यह दोनों आप यहाँ पर याद रखेंगे अगर मैं आपसे बात करूँ जैसा आपको पता है कि Miss Reset Miss Reset एक satellite है जो कि आपका China plus Egypt यह दोनों यहाँ पर मिलके बना रहे है ठीक है एक point आपको यह याद रखना है अगर मैं आपसे बात करूँ आपको पता होगा Global Partnership of Artificial Intelligence इसको किसने host किया था इसको host किया था हमारे प्यारे भारत ने तो आपको यह बात पता होना चाहिए इसने exclude कर दिया गया था किसको चाइना को ठीक है तो चाइना ने इसमें participate नहीं करा था और इस host था हमारा प्यारा भारत ठीक है तो आपको यह याद रखना है ठीक है आपको यह याद रखना है कि withdrawal किसने किया भी Belt and Road Initiative से तो यह किया था आपके Italy ने Melanie जी के ठीक है तो याद रखिएगा बहुत important news मैं आपको बता रहा हूँ और यह सारे सारे की सारी यह important facts होने वाले ठीक है चलिए आगे बढ़ते है नेक्स्ट important news की तरफ बढ़ते हैं आपको बताना है next question है कि कौन सी country ने अब भी हाली में military coup यहाँ पे गोशित कर दिया ग किसके द्वारा आर्मी के द्वारा ठीक है आर्मी military के द्वारा यहाँ पे detain कर लिया जाता है और इनकी post यहाँ पे चीन ली जाती है मतलब यहाँ पे आर्मी का राज हो जाता है पूरा ठीक है तो इसको बोलते हम लोग military coup अगर मैं आप से बात करू कौन सी country ने अब भी हा होना चाहिए यहाँ के president उस time कौन थे तो यहाँ के president थे अली बोंगो ठीक है इनकी family का बहुत time से यहाँ पे राज चल रहा था बट यहाँ पे definitely successful coup हुआ और यहाँ पे इनको detain कर लिया गया था ठीक है तो यह point भी आपको याद रखना है अगर मैं आपसे बात करू एक ची successfully coup हुआ है तो पहली है आपकी कौन सी Myanmar आपको पता होगा कि Myanmar में भी military coup हुआ था second है आपकी Nigeria मैं 2023 के ही बताऊंगा बस और third है आपकी Burkina Faso इन तीनों country में आपको यह याद रखना है कि अब भी हाल इमें military का coup हुआ था तो यह सारी information आपके exam के लिए important हो जाती है ठीक है अ कौन कौन सी country में successful attempt नहीं हो पाया मतलब यहाँ पे military ने attempt तो करा बट यहाँ पे coup successful नहीं हो पाया तो कौन कौन सी country है वो है आपकी Syria लियौन ठीक है और दूसरी है आपकी Sudan यह दोनों country भी important है और यह तीनों country भी काफी ज़्यादा important है और Gabon तो बहुत ज़्यादा important है ठीक comment section में पूछ रहा है sir कितनी देर होगी class यार अब भी start हुई है थोड़ा सा wait करो क्योंकि लौरी थी तो यहाँ पे नीचे functions पगेड़ा चल रहे थे तो proper यहाँ पे आपको भी आवाज नहीं आती मुझे भी disturb होता इस कारण से मैंने थोड़ा सा delay कर दिया है ठीक है चलो country ने moon sniper launch की है बहुत important question है बहुत जादा ठीक है क्योंकि आपको पता है कि जब हमारे कोई पडोसी मुल्क अगर हम बात करें हमारे जब पडोसी मुल्क यहाँ चीजे यह करते हैं तो आपका बहुत जादा important हो जाता है आपको बताना है कि moon sniper कौन सी country के द्वारा launch किया गया ह जल्दी से बताएए चलो मैं बता देता हूँ आपको यह moon sniper किसके द्वारा किया गया moon sniper किया गया था जपान के द्वारा ठीक है देखें most of the student comment में चाइना तक भी बता रहे है ठीक है तो चाइना इसका अंसर नहीं है चाइना आपका नहीं यह जपान के द्वारा किया था moon sniper ठीक है अगर मैं आपसे बात करूँ ठीक है आपको पता है भारत और जपान के बीच में दो exercise होती है ठीक है इंडिया और जपान के बीच में एक exercise होती है जिसका नाम है धर्मा गार्जियन ठीक है धर्मा गार्जियन आपकी किसके साथ होती है इंडिया और जपान के साथ दूसरी आपको ये वाली पता होना चाहिए, वीर गार्जियन, ठीक है, ये भी किसके साथ होती है, ये भी होती है आपकी जपान के साथ, ठीक है, एक military की exercise होती है, जिसका नाम है आपका GMAX, ठीक है, GMAX किस-किसके साथ होती है, ये होती है आपकी इंडिया और जपान के साथ अगर मैं आपसे बात करूँ GMAX के बारे में तो ये इस बार कहां पे होई थी ये होई थी आपकी विशाका पटनम में प्लीज आप ये याद रखिएगा अच्छा आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताईए कि Milan exercise ये इस बार कहां पे होगी देखते हैं इसका अंसर कौन कर पाता है अगर मैं आपसे बात करूँ जपान के बारे में तो आपको पता होना चाहिए ये दो डे एक है आपका हिरोशीमा डे वल्ड वॉर के टाइम में आपका बम यहापे गिराय गया था हिरोशीमा डे जोगी सेलिब्रेट किया जाता है आपका 6 अगस्त को ठीक है एक आपका डे है नागा साकी डे ठीक है ये सेलिब्रेट किया जाता है आपका 9 अगस्त को ठीक है यहाँ पे दो बम यहाँ पे गिराय गये थे एक का नाम है लिटिल बॉई ठीक है, दूसरे का नाम है आपका fat man, ठीक है, तो ये छोटे-छोटे आपके facts important हो जाते हैं और आपको ये सारे facts यहाँ पे याद रखना है, ठीक है, चलो, तो आपको ये पता होना चीए, Milan exercises बार कहां पे हो रही है, ये हो रही है आपकी विशाका platinum है, ठीक है, चलिए, याद रखिएगा, बहुत important fact है, आगे बढ़ते हैं, next important question की तरफ बढ़ते हैं, अब भी आपको बताना है, world heritage in danger list, ठीक है, आपको बताना है अब भी, हाली में कमचात का, जो की एक natural site है, उसको अब भी inscribe किया गया, UNESCO world heritage site की list में, आपको इसका अंसर बताना है, कि ये कमचात का natural site कहाँ पर है, इंडोनेशिया, रशिया, जपान या फिर नन, देखते हैं, इसका अंसर कौन कर पाता है, जल्दी से बताईए, ये वही country है, जिसने लूना मिशन भी यहाँ पर भेजा था, ठीक है, ये वही country है, जिसने same sex marriage को यहाँ पर ban कर दिया गया था, ठीक है, और क्य बताऊं, ये वही country है, जिसने अब भी हाली में, बुरू, वेस्तिक, मिसाईल लॉंच की गई थी, ठीक है, इसका नाम यार एक बार चेक कर लेना, मुझे यही भाली आदे, बुरू, वेस्तिक, मिसाईल, ये वही country है, जिसने अब भी हाली में, conventional weapons जो होते हैं, ठीक है, उन किसने विड्रॉल किया था, तो ये विड्रॉल किया था आपका रशिया ने, ठीक है, ये वही country है, आपको ये भी पता होना चाहिए, कि जिसके साथ भारत, इंडिया और रशिया, एक nuclear power plant बना रहे हैं, जिसका नाम है कुंडल कुलम nuclear power plant, आप मुझे बताईए, कौन से state में है ये, देखते हैं कौन इसका अंसर कर पाता है, ठीक है, अगर मैं आपसे बात करूँ, इंडोनेशिया की, इंडोनेशिया सबको यहाँ पर पता होगा, कि यहाँ पर इस बार की जो आसियान की सम्मिट हुई थी, वो कहाँ पर हुई थी, वो ही थी आपकी इंडोनेशिया म नाम है eboo volcano ठीक है दूसरा आपको याद रखना है mount merapi ठीक है ठरड आपको याद रखना है amar ama krakatu volcano ये तीनो वालकेणो आप याद रखेंगे तो आपसे exam में पूछे जा सकते हैं और ये तीनो वालकेणो हैं आपके indonesia के ठीक है देखो आपको पता होगा कि अब भी रशिया और यूक्रेन के बीच में आपे वार हो रहा था तो आपको पता होना चाहिए एक डैम बहुत ज़्यादा न्यूज में आया था जिसका नाम है नोवा काकोवा डैम यह कौन सी रिवर पे था यह था आपका डिनाईपर रिवर यूक्रेन में था यह इसको हतिया लिया था किसने रशिया ने अगर मैं आपसे बात करूँ चार रीजन बहुत ज़्यादा न्यूज में आये थे जो आपसे CDS में भी पूछे गए थे एक था आपका डौनस्टेक टिक है एक था आपका लौसांक है ना एक था आपका कैरसन और एक हाँ था जैपरो जिया टिक है तो यह चार रीजन बहुत ज़्यादा न्यूज में आये थे और आपके बहुत सारी Egzams में यह question पूछा भी गया था टिक है तो make sure to remember this all the facts जो के आपके एक्जाम के लिए important होने वाले हैं तो आप इंडोनेशिया से भी याद रखेंगे रशिया से भी याद रखेंगे और डेफिनेटली आप यहाँ पे जो वालके नोज में आपको बताए है इबू मेरापी अमरका टू तो यह आप याद रखेंगे इंडोनेशिया में य यहाँ पे help मिलेगी ठीक है चलो definitely जब आप 17 और 18 को यहाँ पे question solve करोगे तो आपको बहुत सारी चीज़े recall होने वाली है यह मेरा आपसे वादा है चलिए next question हम लोग देखते हैं next question है आपका strong Daniel ठीक है बहुत important है और most of the student यहाँ पे मात खा जाएंगे क्योंकि उनको यह answer नहीं पता होगा ठीक है सबको यहाँ पे पता होगा सबको यहाँ पे पता होगा विपर्जुआय नाम किस ने दिया विपर्जुआय दिया बंगलादेश ने ठीक है सबको पता होगा यहाँ पे मोचा किस ने दिया मोचा दिया यमिन ने ठीक है तेज किस ने दिया इंडिया ने ठीक है बट बात आएगी कि Strom Daniel ये Strom Daniel कौन सी country में आया था तो ये आया था आपका Libya में ठीक है प्लीज इसको भी आप याद रखेगा बहुत जादा important है और Libya का capital क्या है Libya का capital है आपका tripoli है ठीक है मतलब बहुत जादा poly है तो इसके इसलिए यहाँ पर स्ट्रॉम आ गया था ये से आप यहाँ पर याद रख सकते हैं ठीक है तो news में basically आपसे question ये पूछा जा सकता है प्लीज इसको याद रखिएगा ठीक है अच्छा एक चीज आप ये बताईए मुझे Australia में cyclone को क्या कहते है थोड़ा सा geography थोड़ा सा बस मैं current affairs से भार वैसे नहीं जाता हूँ बढ़ थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं ठीक है चाइना और जपान में आपके cyclone को क्या कहते है ठीक है USA में क्या कहते है और इंडिया में तो सब को पता है ठीक है अगर मैं आपसे बात करूँ इंडिया में क्या कहते हैं इंडिया में कहते हैं cyclone ठीक है USA में क्या कहते हैं US में कहते है hurricane ठीक है चाइना और जपान साइट क्या कहते हैं ये कहते हैं टाइफून ठीक है और Australia का important है वो है आपका Worlie really ठीक है। और Australia मे एक साइटल ஐन आया था जिसका नाम है Jasper जिसने बहुत सादा effect कर रहा था आपके Australia को ठीक है और पता हिए आपको इस बार का जो World Cup जीता था वो जीता था Australia ने ठीक है वो दुख अब वी तक कतम नहीं होता बट मैं को यहां पर बताना पढ़ेगा क्योंकि आपके एक्जाम में questions फूचे जा सकते हैं ठीक है चलो आगे बढ़ता है next question है आपको बताना है who become the first teenager since Serena Williams in 1992 to win the US Open Crown ठीक है बस आपको यह बताना है कौन यहापे first teenager बनी है after Serena Williams ठीक है मतलब यह बहुत कम उमर की है और आपका जीत लिया है US Open Crown तो आपको बताना है इस बार का US Open Crown किसने जीता है जल्दी से बताईए US Open Crown किसने जीता है कौन बताएगा US Open Crown किसने जीता यह जीता आपका Coco Goof ने ठीक है और आप mail में किसने जीता अगर आपसे exam में पूछ लेए उस ओपन मेल में किसने जीता तो ये जीता था अमारे नोवाग भहिया ने ठीक है। आप इनका भी याद रखेंगे। अगर मैं आपसे बात करू टेनीस से रिलेटेट चीजों की तो आपको एक प्लेयर याद होगी णोगी सिमोना हेलेप। देखो option में भी यहाँ पे दी गई है Simona Halep, इनको 4 साल के लिए ban कर दिया गया है, ठीक है आप यह समझ सकते हैं, 4 साल के लिए ने ban कर दिया गया है, due to the doping, ठीक है, doping के कारण इनको 4 साल के लिए यहाँ पे ban कर दिया है अगर मैं आपसे बात करूँ आपको पुलजी, ठीक है 1 इंडियन बुमेन, 2 आपके सहवाग, ठीक है 3 आपके अरविंद जो की श्री लंका से यहाँ पे बिलॉंग करते है Tennis Hall of Fame में आपके 3 लोगों को यहाँ पे लिया गया था जिसमें आपके 1 अशियन बने थे जिनका रिचाड रिचाड इविंस तो यह तीनों नाम आपको याद रटना है यह Tennis Hall of Fame के हैं और यह Cricket Hall of Fame के हैं ठीक है, तो basically इनका Hall of Fame में यहाँ पे नाम दिया जाएगा और इनकी यहाँ पे तस्वीर लगाई जाएगी, ठीक है तो बस आप इतना याद रखिए, बस आपके एक्जाम के लिए इतना ही important है, ठीक है, चलो clear हुआ यहाँ तक सब कुछ आगे बढ़ें, आगे बढ़ता है next number का question है 8th number का question जो कि आपका अगर F-CAT exam की तयारी भी अगर आप कर रहे होगे, तो इतनी बार यह question पूछा गया है सुबरो तो कब, ठीक है, सुबरो तो कब किस से related होता है, अगर आप से exam में पूछ लें, सुबरो तो कब किस से related है, तो यह है basically आपका football से related, ठीक है अगर मैं आपसे बात करूँ कि आपको मैंने कल भी बताया था एक कब जिसका नाम है आपका दुरंद कब ठीक है, दुरंद कब अगर आपसे पूछ लें कि दुरंद कब इस बार का किस ने जीता तो यह जीता था आपका मुहन बगान ने, ठीक है, सबसे ज़ादा यहाँ पे title सब भी तक पाने वाला मुहन बगान, ठीक है अगर मैं आपसे बात करूँ सुबरो तो कब के बारे में, ठीक है सुबरो तो कब के अगर बारे में बात करूँ, तो यह स्टार्ट हुआ था आपका 1960 में, और यह आपका किस के नाम पे रखा गया था, यह रखा गया था आपका Air Marshal किया जाता है, तो इस बार का जो सुबरो तो कब जीता है, वो जीता है जारकंड के एक स्कूल है, जिसका नाम है, सेंट पेटरिक स्कूल ठीक है, तो प्लीज मेक शॉर तो रिमेंबर इस कि आपको यह भी याद रखना है, इस बार का सुबरो तो कब किसने जीता है ठीक है तो आप याद रखेंगे सुबरों तक अब जीतने वाले टीम बनी है सेंट पैटरिक स्कूल जो कि आपकी जारकंड बेस्ट स्कूल है ठीक है और यह कब यहाँ पे 1960 में स्टार्ट हुआ था बेसिकली यह कौन से स्पोर्ट से रिलेटेड है तो यह आपका फुटबॉल से रिलेटेड है आगे बढ़ता है नेक्स कौशन भी काफी जादा इंपॉर्टेंट है आप खुच सोच सकते हैं कि जो इंडियन कोस्ट गाड के जो हैड है ठीक है वो आपके मिले थे कहां पे मिले थे यह आपसे क्वेशन पूछा है आप यह समझो जो हमारा continent है Asia ठीक है उसके जितने भी coast guard के आपके जो head है वो एक country में यहापे मिले थे वही आपसे question पूछा जाएगा exam में ठीक है क्या वो ब्राजील में मिले थे इंडोनेशिया में मिले थे Malaysia या फिर टर्की जैसा आपको पता है Brazil G20 की अब यहाँ पे चेयर्मेंशिप ले चुका है इससे पहले हमारे प्यारे भारत के पास थी और इससे पहले हमारे इंडोनेशिया के पास थी और इंडोनेशिया आपको पता है इस बार का ASEAN यहाँ पे चेयर किया था और अब अब आप मुझे बताओ कि यह कहाँ पर हुई थी, कौन बताएगा इसका अंसर देख़ो basically यह कहाँ पर हुई थी वो मैं आपको बता देता हूं यह हुई थी आपके Istanbul में, ठीके, और Istanbul आपका कहाँ पर है यह है आपका तुर्कीये में, ठीके, जब आपका इसका नाम आपसे exam में कि Turkey के अब भी नए कौन यहाँ पर President बने हुए है तो वो बने थे आपके Adogan तो आपके जो टर्की से related चीजे होती है वो तो basically हर exam यहाँ पर पूछ रहा है तो यह वाला question भी आपसे पूछा जा सकता है तो यह जो meeting हुई थी आपकी New Delhi में ठीक है New Delhi में करवाई थी हमने कि सारे army के head आओ और यहाँ पर मिलके जाओ ठीक है अगर आपसे मैं बात करूँ Coast Guard के बारे में तो Coast Guard के Director General कौन है तो वो है आपके Rakesh Pal साब ठीक है DG Rakesh Pal साब आपको यह नाम याद रखना है और आपको यह भी पता होगा कल मैंने आपको एक operation बताया था सजग यह operation किसका है तो यह operation है आपके Coast Guard का ठीक है प्लीज मेक शॉर तो रिमेंबर इस पॉइंट क्योंकि आपको exam में direct questions भी मिल सकते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं चलो next question इतना important है क्योंकि बहुत ज़ादा important है में इसका क्यों ही answer बताओं कि क्योंकि important है देखो क्योंकि आपकी जो BRICS summit है basically जो BRICS जो group है basically वो अपने आपने इतना important हो जाता है तो आपको यह बताना है इस बार की जो BRICS summit हुई थी वो कहाँ पर हुई थी Brazil, Russia, China या फिर South Africa में जल्दी से बताओं यह answer इस बार की जो BRICS की यहाँ पर summit हुई थी वो कहाँ पर हुई थी देखो जो इस बार की BRICS की summit हुई थी वो हुई थी आपकी South Africa में ठीके और basically यहाँ पर क्या होता है यहाँ पर होता है rotation wise ठीके तो अगर आप से exam में pushland 2024 की यहाँ पर कौन host करेगा ठीके तो definitely आपके दिमाग में यह आएगा rotation हो रहा है तो ब्राजील करेगा बट यहाँ पर ब्राजील ने मना कर दिया है तो ब्राजील नहीं कर रहा है तो कौन करेगा वो करेगा रशिया ठीके और ब्राजील ने क्यों मना कर रहा था basically उसको क्या host करना है उसको host करना है G20 summit ठीके उसको पहले से यहाँ पर load है और आप load दे दो BRICS का तो definitely उसको तो यहाँ पर दिमाग खरा हो जाएगा तो उसने वहला भाई रशिया तू कर ले इस बार बाद में और कभी देख लूँगा ठीके तो आपको याद रखना है इस बार की जो BRICS की summit हुई थी वह हुई थी आपकी South Africa में और 2024 की होगी आपकी रशिया में प्लीज इसको याद रखिये ठीके अगर मैं आपसे बात करूँ कि जो new members आपके add-on हुए हैं यह आपके January में ही हुए हैं ठीके पांच new member BRICS में आने वाले हैं अब मुझे नहीं पता कि इसका यह जो BRICS का आपका कैसा हो जाएगा बट आप यह पांच नाम यहाँ पे लिख लो ठीके एक है आपका Egypt ठीके सेकिंड है आपका Ethiopia बहुत important ठीके फोर्थ है आपका Saudi Arabia ठीके और फिफ्थ है एक नाम और लिख लो यहाँ पे फिफ्थ है आपका UAE ठीके अगर मैं इरान की बात करूँ तो इरान एक और यहाँ पे organization का नया member है जिसका नाम है SCO ठीके तो यह भी आप याद रखेगा अचा SCO भारत और पाकिस्तान ने कब जॉइंग की थी आप वो भी मुझे comment section में बताएंगे ठीके और SCO में total members कितने एक बार वो भी मुझे comment section में बताएंगे ठीके चलो तो आपको यह चीज clear होगी एक बार आपको बता दीजिए अगर मैं आपसे बात करूँ BRICS के बारे में तो BRICS का headquarter कहां पर है BRICS का headquarter है आपका संगाई में ठीके और संगाई में आपका BRICS का headquarter और यहाँ पे इनी का खुद का एक bank है अगर इनको खुद से loan ले रहा है तो वो कहां से लेते हैं वो लेते हैं National 2009 में ठीके 2009 में यह सिर्फ था BRICS ठीके बट आपका South Africa ने यहाँ पे बाद में इसे add on कर लिया गया तो यह हो गया आपका BRICS ठीके बहुत इतनी important information आपके लिए काफी है next देखते है ADB कौन बोल रहा है Asian Development Bank इनका नहीं है शुबम गौतम बोल रहा है सर मैंने आपकी दो क्लास ली content अच्छा लग रहा है जादा से जादा करवा दीजिए जी सर बिलकुल करवा ही रहा हूं यार मैं कोशिश मेरी यही यह पूरी ठीक है चलो next question की तरफ बढ़ते हैं आपको बताना है की 11 number का question है आपको यह बताना है C295 military transport aircraft ठीक है यह भारत में कहां पे बनेंगे बताओ पहले तो मैं आपको यह बता दू यह जो है आपके C295 आपके जो यह क्या है यह आपके transport aircraft है ठीक है तो basically आपके लिए exam के लिए important हो जाता है अगर आपसे पूछ लें की C295 क्या है तो यह transport aircraft है ठीक है और यह कौन सी country से लाए गए है तो यह लाए गए है आपके Spain से ठीक है कल भी I guess मैंने आपको बताया था तो please अभी भी आप याद रखिए आपसे exam में पूछा जा सकता है ठीक है अगर मैं आपसे बात करूँ यह कहां पे बनाए जाएंगे तो यह बनाए जाएंगे गुजरात में ठीक है गुजरात में आपको पता है कि भारत का first nano DAP plant आपका आ रहा है ठीक है तो यह कहां पे आ रहा है यह आ रहा है तो ये एक छोटा सा point है, आप इसे भी याद रख सकते हैं, और ये कौन से project की है, ये है आपके project 15B की, देखो मैं आपको एक चीज बताता हूँ, मैं जो link करता हूँ ना चीजे, वो ऐसे नहीं कि चलो मुझे कुछ याद आ रहा है, ऐसा वैसा मैं link नहीं करता हूँ, मैं mind में, आपके subconscious mind में बैट जाता है, ठीक है, तो इसलिए अगर हर कुछ link करोगे, तो वो आपको confusion यहाँ पे create करेगा, ठीक है, चलो आप समझ गए होगे, आगे बढ़ते हैं, 12th number का question फटा फट बता दो मुझे, कि निरक्षी आपका क्या है, ठीक है, ये question आपके exam में बता है, बताओ, यार बहुत सारे लोग सब्मरीन बोल रहे हैं, सब्मरीन कहां से पढ़के आए हो यार, निरक्षी, निरक्षी सब्मरीन नहीं है, निरक्षी क्या है, दो मिनट पानी पीलें दीजी यार, ठीक है, निरक्षी कि अगर मैं आप से बात करूँ, तो ये है, एक आपकी अंडर वाटर वीकल, ठीक है, ये एक आपकी अंडर वाटर वीकल है, और ये क्या करेगी, ये पता है क्या करेगी, यह Mine वगेरा यहाँ पर DT2 करेगी ठेकिए जबकी Mines वगेरा होती है यह DT2 करेगी और इसको बनाया किसके द्वारा आए इसको बनाया गया है जि-R-S-E के द्वारा ठेकिए garden rich shipbuilders and engineers के द्वारा बनाया गया इसको निरक्षी को ठीक है तो आपको याद रखना है बहुत जादा important point है कि निरक्षी एक underwater वीकले ना कि एक submarine है important question है पूछा जा सकता है क्योंकि IB वाले में भी आपको defense का knowledge होना काफी important है इसलिए मैं defense के questions भी आपको जादा से जादा करवाने की कोशिश कर रहा हूँ ठीक है चलो एक बार हम देख लेते हैं कि कौन-कौन से अप भी important है जैसे आपका इंद्रजल मैं लिख दू क्या कि आप मुझे बताओगे इंद्रजल क्या है एक आपका news में आया था इंद्रजल एक news में आया था आपका घातक घातक क्या है आपको एक चीज और बताना है जोरावर क्या है ठीक है चलो और क्या पूछू आपसे प्रचंड क्या है और क्या पूछू मुझे भी याद होना चाहिए या प्रचंड प्रचंड और प्रचंड से चलो एक प्रभल बताओ मुझे प्रभल क्या है और एक last में पूछ लेता हूँ ये आपसे पूछता हूँ महाबली महाबली क्या है देखते हैं कौन इसका अंसर कर पाता है, sorry spelling गलत होगी महाबली की, महाबली, ठीक है, नहीं भी पता है answer, कोई बात नहीं, मैं हूँ यहाँ पे, आपको सारे बता दूँगा, ठीक है, इंद्रजल की अगर मैं आपसे बात करूँ, तो इंद्रजल क्या है, कल भी मैंने आपको last में question पूछ के गया था, मैं, इ गातक क्या है, गातक एक drone है, ठीक है, चलो याद हो गया, जोरावर क्या है, जोरावर आपका एक tank है, प्रचंड क्या है, प्रचंड आपका एक helicopter है, ठीक है, प्रबल क्या है, प्रबल एक भाईसाब कानपूर का एक कट्टा है, ठीक है, कट्टा है मतलब आप एक ये समझो, एक revolver है ठीक है long range indigenously developed revolver है आप इसको याद रखेगा और महावली क्या है महावली एक survey vessel ठीक है I guess मैं बहुत सारी चीज़े आपको link कर पाया हूँगा knowledge दे पाया हूँगा मेरी यही उमीर है कि आपको यहाँ पे चीज़े clear हो गई होगी ठीक है चलो अचा एक चीज़ और मैं बता देता हूँ गुजरात में अब भी आपको पता होगा कि एक यहाँ पे submarine tourist यहाँ पे की गई है आपको पता होगा यह द्वार का जो नगरी है ठीक है बहुत सारे लोग यहाँ पे जो बोलते हैं कि यह द्वार का नीचे बसा हुआ था पहले ठीक है तो उसको यहाँ पे आपका tourist यहाँ पे लेके जाएगी submarine तो यह कहाँ पे की गई है यह की गई है आपके गुजरात में ठीक है एक छोटा सा point है इसको याद रख सकते हो गुजरात से अब भी याद करा मैंने ठीक है चलो आगे बढ़ें बताओ जार बहुत सारी चीज़े लिंक करते हैं हम लोग मज़ा आता है ठीक है चलो 30 नंबर के question पर आ गए है माला बार exercise 2023 पहले तो pen change कर लेते हैं यह तो दिखे गई नहीं आप लोग को माला बार exercise 2023 आपको बताना है कौन सी country में हुई थी देखने है इसका अंसर कौन बताएगा जल्दी से बताओ यार easy question माला बार exercise आपकी कहां पर हुई थी पहले तो मैं आपको बता देता हूँ यह आपका कौन के बीच में होती है यह होती है आपकी quad group में quad group में आपकी कौन कौन सी country है इसमें आपकी शामिल है इंडिया, USA, जपान और आपकी ऑस्ट्रेलिया ठीक है ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया मैं coral reefs यहाँ पर पाय जाते है ठीक है अगर मैं आपसे बात करूँ एक group और important है जिसका नाम है I2U2 तेक है I2 से यहाँ पर क्या निकलता है इससे निकलता है इंडिया और आपका इसराइल तेक है U2 से क्या-क्या निकलता है U2 से निकलता है USA और UAE तो यह दोनों याद रखेगा आप group I2U2 और आपका quad अगर मैं आपसे बात करूँ इस बार जो आपकी माला बार exercise हुई थी वो कहाँ पे हुई थी वो ही थी आपकी Australia में तेक है Australia में हुई थी और भारत की तरफ से कौन सी INS ने participate करा था तो यह participate करा था आपका INS सयादरी ठीक है प्लस आपकी INS कॉल करता ने ठीक है और अगर मैं आपसे मैं बात करूँ एक यहाँ पर P8I aircraft ने भी यहाँ पर participate कर रहा था आप इसको याद रख सकते हैं बाकी दो INS बहुत important है यह तो आपको याद ही रखना पड़ेगी ठीक है चलो आगे बढ़े सर यह question SSB में पूछा था क्वाड ओके बेसिकली आ सकता है मुझे लगता है आपसे क्वाड से related कुछ question पूछा जा सकता है आई भी में ठीक है यार continue आप लोग की दो दिन से तीन दिन यहाँ पर class चली मज़ा आ गया बट हाँ थोड़े से यहाँ पर problems भी आई ठीक है क्योंकि काफी एक्टिक हो जाता है बट मज़ा जरूर आ रहा है ठीक है चलो आपको यह बताना है अब भी हाली में सुप्रीम कोट ने एक जुडीशियल पैनल बनाई थी जिसा आपको पता है आपने देखा होगा कि मनीपूर में बहुत जादा यहाँ पे वाइलेंस हो गया था ठीक है पहले तो बताओ मनीपूर का कैपिटल क्या है मनिपूर का या इमफाल और इमफाल आपकी क्यों यूज में आई थी मनिपूर का जो वायलेंस हुआ था वो भी आपको पता होना चाये और जो आपकी इमफाल ही वो एक्णम्यन्स में आई थी आपको पता है यह आपका project 15 week candor आती है और इसने first INS बनी थी जिसने accommodation provide करवाया रगया था women officers को ठीक है ये point तो आपका हो गया ठीक है अब ये जो committee बनाई गई थी इसको किसने head किया था तो इसको head किया था आपका किसने ये head किया था गीता मित्तल जी ठीक है तो please आप इसको याद रखेगा जो मनिपूर में यापे violence हुए थे उसको यहाँ पे head किया गया था गीता मित्तल ने ठीक है अगर मैं आपसे बात करूँ ये judicial panel बनाई गई थी इसमें around 3 members यहाँ पे थे जिसमें आपकी गीता मित्तल एक आशा मैनन जी और एक आपकी शालिनी पी जोशी जी ठीक है तो यह तीनों आप यहाँ पे नाम रखेंगे because यहाँ पे शुप्रीम कोट के द्वारा all women judicial panel यहाँ पे बनाई गई थी मनिपूर के लिए ठीक है तो आपसे यह भी पूचा जा सकता है कि all women judicial panel कौन से state के लिए बनाई गई थी तो यह बनाई गई थी आपकी मनिपूर के लिए इसको please याद रखेगा important fact है ठीक है चलो अगर मैं आपसे बात करू कुछ committees discuss कर लेते हैं committees एक बार देख लेते हैं अगर आपके exam में पूच लिगई एक committee मुझे याद आ रही आपकी कीरित पारिक committee यार ये committee है ना मतलब BPSC का जो आपका exam होता है ठीक है BRPSC का उसमें दो बार question पूच लिया था कीरित पारिक committee तो ये आपकी किसके related है ये आपकी guest pricing के लिए related है ठीक है अगर मैं आपसे बात करू एक committee बनाई गई थी नित्यानंद राय committee ठीक है ये काई के लिए बनाई गई थी ये लदाख के welfare के लिए बनाई गई थी ठीक है लदाख को आपको पता होगा बहुत सारी news में हम relate कर चुके है आगे भी कर देंगे कोई दिक्कत नहीं है बढ़ आप याद रखेगा नित्यानंद राय committee लदाख के लिए बनाई गई थी ठीक है एक committee आपे बनाई गई थी मनिपूर वाइलेंस के लिए ठीक है अगर आपसे पैनल पूछें जुडिशियल पैनल तो वो आपका गीता मैत मित्तल ने head किया था बढ़ मनिपूर वाइलेंस के लिए committee बनाई गई थी वो आपकी head की थी अजे लामबा ने ठीक है तो यह आपको facts याद रखना है important है सर इसकी pdf कहां मिलेगी प्लीज यार जो इसकी pdf है ना इसकी pdf आपको desire to learn telegram channel पे मिल जाएगी अगर आप desire to learn यहाँ पे search करेंगे तो around 41,000 यहाँ पे subscriber है आपके telegram पे तो आप महाँ पे देख सकते हैं ठीक है और insta को भी follow कर लेना अगर आप कर सकते हो तो बाकी कोई issue नहीं है ठीक है आपने अगर desire to learn को youtube पे subscribe भी नहीं किया तो वो भी दिक्कत नहीं है मत करो खोई दिक्कत नहीं बट पढ़ो यह मेरा एक important motive है चलो next question अगर यह question नहीं आया ठीक है तो please आप में को आके बोलना कि sir यह question नहीं आया इंदौर में आके बोलना ठीक है यह question नहीं आया sir आपने गलत पढ़ाया यह question 100% आपके कोई ना कोई set में आने वाला है ठीक है basically यह होता है आपका Raymond Macsay 2023 अवार्ड ठीक है इसके बारे में अगर मैं आपसे बात करूँ यह कौन सी country के द्वारा दिया जाता है तो यह दिया जाता है आपका Philippines के द्वारा ठीक है Philippines जिसका capital आपको सबको पता होगा Manila और इस बार का आपका अगर मैं बात करूँ कि भारत की तरफ से किसको मिला तो यह मिला आपका डॉक्टर रवी कनन जी को ठीक है यह काफी एक important यहाँ पे हमारे हैं असाम से हैं यह basically ठीक है और यह एक oncologist है और यह जो cancers वगेरा के जो treatments होते हैं उसमें काफी यहाँ पे प्रभल है यह तो रवी कनन जी आप यहाँ पे याद रखिएगा रवी कनन जी को Raymond Mac से अवार्ड दिया गया ठीक है अगर मैं आपसे बात करूँ Raymond Mac से अवार्ड को आपका Nobel Prize of Asia भी कहा जाता है ठीक है एशिया का Nobel Prize भी कहा जाता है ठीक है तो आप मुझे एक बार बता दो कि इस बार का जो piece का Nobel Prize किसको मिला था देखते हैं आपने पुरानी class revise की है या नहीं की है ठीक है बस आपको piece का बताना है बाकी तो मैं समझ जाओंगा आपको याद है या नहीं ठीक है ये question मुझे textbook के mock में आया था ठीक है ठीक है अगर मैं आपसे बात करूँ यहाँ पर चार लोगों को यहाँ पर मिला था पहले तो हैं आपके रवी कनन जी ठीक है दूसरे की अगर मैं आपसे बात करूँ तो वो है आपके कॉर्बे रक्षेंड थोड़ा सा आप यह रख लेना कोई दिक्कत नहीं है बस नाम याद रखना कॉर्बे रक्षेंड यह आपके बांगलादेश से हैं ठीक है ठीक है यह आपके टिमूल लेस्टे से हैं ठीक है टिमूल लेस्टे से आपको यह याद आ रहा होगा कि नरेन मोदी जी जब आसियान की आपे सब्मिट में गए थे तो उनने बोला था हम टिमूल लेस्टे में एक एमबसी बनाएंगे और टिमूल लेस्टे का capital क्या है दिली और टिमूल लेस्टे बनने वाला है 11th member of ASEAN ठीक है फूर्थ question फूर्थ आपको बताता हूँ फूर्थ थे आपके Miriam Coronel ठीक है ये आपके Philippines से है ठीक है तो basically देखो मुझे लगता है ये वाले नहीं पूछेंगे मुझे ऐसा लगता है बट आपसे रवी कनन गी जी के बारे में तो definitely पूछा जाना चाहिए ठीक है अगर ये पूछ लिया तो आपको मज़ा आ जाएगा ठीक है रवी कनन जी ठीक है डॉक्टर है डॉक्टर रवी कनन जी और रैमन मेक्स से अबॉर्ड बहुत जादा important है प्लीज इसको याद इन केस अगर पूछ लें तो ये दिया गया था आपका विनोबा भावे जी को अगर आपसे पूछ लें फर्स्ट इंडियन वू गॉट रैमन मेक्स से अवाड तो ये दिया गया था आपका विनोबा भावे साब था ठीक है प्लीज आप इसको याद रखेगा important question है आपसे exam में पूछा जा सकता है आगे बढ़ते हैं चलो next question है आपका 16 number का आपको बताना है भारत indigeniously develop कर रहा है आप सोच सकते हैं कि indigeniously आपका develop कर रहा है आपने बहुत सारे plants देखे होंगे ठीक है nuclear power plants देखे होंगे ठीक है मैं अभी example तो नहीं लूँगा बट उसमें आपका नहीं देखा होगा कि बहुत सारी countries यहाँ पर involved होती है nuclear power plant में जैसे आपकी अब भी मैंने आपको बताया कुंडल कुलम ठीक है तो उस वो आपका रशिया की मदद से बनाया गया है कुछ USA की मदद से बनाये जाते हैं तो different different आपकी यहाँ पर plants बनाये जाते हैं बट आपका भारत अब यहाँ पर first time बना रहा है खुद की indigeniously develop कर रहा है nuclear reactor यह जिसका नाम है काकरापूर पावर प्लान तो आपको बताना है कौन से state में है जल्दी से बताईए यह question भी आने वाला है यार यह पूछेंगे नहीं तो क्या पूछेंगे वो ठीक है तो यह पूछेंगे वो आपसे इस cancer आपको करना है इस cancer है आपका गुजराद ठीक है अचा गुजराद से क्या क्या news आपको याद आती होंगी मुझे तो first news आती है nano dap plant किस-kis को यही वा है सूरत में एक चीज और बताता हूं मैं आपको एशिया का first reactor एक बार ये question आपके CDS में पूछा गया था Asia का first reactor जिसका नाम क्या था जिसका नाम था अपसरा थीक है अपसरा पैंसिल नहीं ना ये आपकी अपसरा है तो प्लीज आप इसको याद रखेगा आपसे पूछा जा सकता है अगर मैं आपसे बात करूँ अब भी हाली में वाइबरेंट गुजरात भी हाँ पर होस्ट की गई थी और उसमें आपके चीफ गैस कौन थे उसमें चीफ गैस थे आपके UAE के हाँ पर प्रसीडेंट में उनका बस आप इतना याद रख लो ठीक है चलो सब्मरीन टूर मैंने आपको बता दिया है जो आपका गुजरात में होगा ठीक है गो साजन गो ठीक है चलो आगे बढ़े यार पतंग की आद मत दिलाओ यार कौन बोल रहा है काइट फेस्टिवल भी होता है ठीक है जो पहले मतलब जो जवाना हुआ करता था पतंग बाजी करने में अलगी फील आता था क्या मैं आपको रात में बता रहा हूँ यह चीज ठीक है मतलब नीन नहीं आती थी और मतलब जब यहां पे होता था ठीक है तो ऐसा लगता था कि आप यहार सुबे उठके बस पतंगी करता था बस पहले जैसा jaki आप माहुल नहीं रहा जो सकरांति वगेरा पर ठीक है आपके साइड में क्या बोलते हो त्रन यहां पर बोलते हूंगे बड़ान पर सकरांती यहां पर बोला जाता है ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं आगे थोडा सा डिसकॉशन हुआ कोई बात न आगे बढ़ता है 17 question आपके लिए important है क्योंकि Defense Ministry of India ने अब भी हाल ही में announce किया है कि हम लोग यहाँ पे replace कर देंगे हमारा Microsoft OS को all the computer से ठीक है जब आप यहाँ पे आपके defense में जब जाओगे ठीक है जब आप यहाँ पे computer माँ पे चलाओगे तो आपको माँ पे Microsoft OS यहाँ पे नहीं दिखेगा ठीक है तो आपको क्या दिखेगा Linux Maya, Inda, Ind या फिर आपको भार ठीक है Linux OS, Maya OS या Ind OS या फिर भार OS कौन सा दिखेगा बताओ answer ठीक है तो आपको कौन सा दिखेगा आपको दिखेगा Maya OS, ठीक है प्लीज आप इसको याद रखेगा important question है आपसे exam में पूछा जा सकता है अच्छा यह भार OS भी तो news में आया था, यह भार OS क्या है तो यह आपका एक India का खुद का mobile operating system है ठीक है जो कि आपका IIT मदरास के दौरा बनाया गया है ठीक है आप यह याद रखेगा अगर मैं आपसे बात करूँ आपको पता होना चाहिए कि आपके जो सारे जो मतलब chat GPT वगेरा यह सारे है ठीक है आपको यह याद रखोना चाहिए पहला है आपका BARD आप बताते जाना यह कौन सी company का है BARD artificial intelligence कौन सी company का है एक है आपका टोपाज chat board तीसरा है आपका जैमिनी ठीक है फोर्थ है आपका कुरुतनम कुरुतियम करके कुछ है यह इसका मैं आपको बता दूँगा एक चीज जो आप मुझे बताईए BARD किसका है जल्दी से बताईए BARD किसका है तो यह है आपका Google का ठीक है और टोपाज किसका है यह है आपका Infosys का ठीक है जैमिनी किसका है जैमिनी आपका Alphabet का है ठीक है इसकी जो parent company है वो है आपकी Google ठीक है और कुरुतनम किसका है यह है आपका Ola का ठीक है और कुरुतनम का मतलब यह संस्कृत वर्ड है और इसका हिंदी में मतलब होता है Artificial Intelligence ठीक है? क्लियर है? आगे बढ़ें? बताओ अज़ा एक और मैं आपको बता देता हूँ I guess आपके CAPF exam में इस बार पूछा गया था आपको ये बताना है कि Aravat क्या है? Aravat क्या है? ये कुशन आपके CAPF में पूछा गया था तो Aravat एक सूपर कम्प्यूटर है ठीक है? Aravat एक सूपर कम्प्यूटर है ठीक है? चलो आगे बढ़ते हैं याथ आगे बढ़ते हैं Next question आपको बताना है Which of the following country has announced it to launch is Lunar Landing Spacecraft Luna 25 Mission जैसा आपको बता है कि चंद्रयान 3 यहाँ पे successfully यहाँ पे launch हुआ था तो उसके बाद यहाँ पे Luna 25 यहाँ पे भेजा गया था कौन सी country के द्वारा भेजा गया था Basically यह जो आपका भेजा गया था वो बाद में यहाँ पे successful नहीं हो पाया था जैसे हमारा चंद्रयान 3 हुआ था बट Luna यहाँ पे नहीं हो पाया था तो Luna कौन सी country ने भेजा था तो Luna आप बताईए जल्दी बताईए तो Luna भेजा गया था आपका रशिया के द्वारा ठीक है आपने पहले बहुत सारी यहाँ पे Luna सुनी होंगी तो आपको याद रखना है कि आपके जो रशिया ने यहाँ पे भेजा था आपका Luna 25 इसलिए यहाँ पे इसकी successfully landing यहाँ पे नहीं हो पाई थी तो आपसे यह question पूछा जाएगा कि Luna 25 mission आपका किसके द्वारा यहाँ पे बेजा गया था तो यह बेजा गया था आपका Russia के द्वारा ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं next question है आपका अभी हाली में भारत ने ठीक है आपका जो mains hockey Asian championship होती है उसमें किसको यहाँ पे भरा दिया है कौन बताएगा इसका अंसर कौन बताएगा South Korea, Japan, Malaysia या फिर आपका Pakistan यार ये question आ सकता है मुझे भी ऐसा लग रहा है क्योंकि इंडिया ने यहाँ पे हराया है इसके बाद मैं आपको एक चीज बताता हूँ यहाँ पे अभी हाली में फिह के जो Federation of International Hockey है उसने अभी हाली में अपने Awards यहाँ पे Announce किये हैं ठीक है तो अगर मैं आपसे बात करूँ कि आपके Men's में Award किसको दिया गया तो ये दिया गया आपके Hardik Singh को ठीक है Hardik Singh हमारे प्यारे भारत से ठीक है Second जो आपके Women's में दिया गया ठीक है Women's में किसको दिया ये दिया गया Zende Zendebord Zendebord ही नाम यह है उनका शायद और ये Netherlands है ठीक है अगर मैं बात करूँ Goalkeeper में किसको दिया ठीक है Goalkeeper Men's में किसको दिया तो ये दिया गया आपका Pirim ठीक है ये आपके लिए important नहीं है ये दोनों बेसिकली आपको ये याद रखना है जो आपका Goalkeeper में Women's का दिया गया वो किसको दिया गया वो दिया गया Savita Poonia जी को ठीक है और ये कहां से है ये हमारे प्यारे भारस से है ठीक है तो बेसिकली आपके जो FIH के आपके चार अवर्ट के यहाँ पे में होते है तो फर्स्ट आपका जो Men's का यहाँ पे दिया गया वो हर्दिक सिंग को और जो Goalkeeper of the year अवर्ट दिया गया वो Savita Poonia जी को दिया गया था ठीक है तो make sure to remember this all the awards क्योंकि आपसे exam में जरूर पूछा जाएगा कि Goalkeeper of the year अवर्ट FIH के द्वारा किसको दिया गया तो यह दिया गया था Savita Poonia जो कि हमारे प्यारे भारत से बिलॉंग करती है ठीक है चलो आगे बढ़े और आपको यह बताना है इंडिया ने पाकिस्तान को हराया था वो वाला तो उससे confuse मत हो ना यह आपका Asian Championship Trophy है ठीक है चलो Most of the students इस question में confuse हुए होगे क्योंकि उन्हें 5S होकी यहां पर पता होगा बढ़ आपको याद रखना है भारत ने Malaysia को हराया था और 5S होकी में हराया था इंडिया ने पाकिस्तान को ठीक है बहुत जादा discussion हो गया आगे बढ़ते है चलो यह question तो 100% आ रहा है मैंने जब IB के papers यहां पर देखे थे तो उसमें एक question था disease से related ठीक है और आपसे direct पूछा गया था कि यह disease यहां पर कब तक खतम हो जाएगी हमें भी तो बताओ IB वालों को यह knowledge होना चीए कि कब तक यह disease खतम हो जाएगी ठीक है तो आपको बताना है कि भारत का aim क्या है कि lymphatic phalorosis ठीक है तो कोई lymphatic phalorosis का अगर मैं आपसे बात करूँ इसका एक और नाम होता है इसका नाम होता है आपका elephantesis ठीक है इसमें क्या होता है आपका आपने देखे होंगे कुछ-कुछ है ना बड़े-बड़े यहां पे लोगों के पैर हो जाते है मतलब उनके पैर में swelling वगेर आ जाती है तो उसको हम क्या बोलते है elephantesis मतलब उनके जो पैर है वो कैसे हो गए वो आपके elephant जैसे हो गए तो यह आपकी कब तक खतम हो जाएगी वो आपको मुझे बताना है ठीक है जल्दी से बताओ elephantesis कब तक खतम हो जाएगी तो यह हो जाएगी आपके कौन बता रहा इसका अंसर 247 नहीं है यार कुछ-कुछ 247 भी बता रहे हैं कोई बात नहीं चलो मैं बताता हूँ आप 227 तक आपकी elephantis elephantesis या फिल lymphatic faliruses बोलो यह आपकी खतम हो जाएगी ठीक है चलो अगर मैं आपसे बात करूँ मैं आपको एक बार बता देता हूँ कौन-कौन सी मुझे याद है सिकल वाली तो आप नहीं बता दी comment section में मुझे याद करने की जरूरत नहीं है सिकल सेल की जो बिमारी है वो आपकी कब तक खतम हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी 2047 तक ठीक है और यह मोदी जी ने कहाँ पर जाके बोली थी यह बोली थी आपके शडोल में शडोल कहाँ पर यह आपके मध्य प्रदेश में अगर मैं आपसे बात करूँ टीवी ट्यूबर क्लोसिस आपकी कब तक खतम हो जाएगी तो यह हो जाएगी आपकी दो हजार पच्चिस तक हमारे भारत का ने प्रण लिया है कि दो हजार पच्चिस तक हम खतम कर लेंगे और वर्ल्ड ने प्रण लिया है कि हम दो हजार तीस तक हमारी जो टीवी की जो विमारी है उसको यहाँ पर खतम कर लेंगे ठीक है चलो अगर मैं आपसे बात करूँ कि malaria ठीक है malaria आपकी कब तक खतम हो जाएगी तो यह हो जाएगी आपकी 2030 तर ठीक है आप यह मस समझना कि सारे मच्छर को मार दिया जाएगा तो आपको malaria नहीं होगा ऐसा नहीं है कुछ vaccination वगेरा यहां पे लाई जाएगी तो उनके द बता दी बिमारीयों के बारे में अब मैं बताता हूं कौन सी एक बिमारी नहीं आई है ठीक है एक initiative है 75 out of 25 initiative ठीक है इसमें क्या बोला गया है कि 75% आपके hypertension से लोग यहां पे वो पढ़ जाएंगे 2025 तक और यह कौन सी ministry के द्वारा दिया गया है यह दिया गया है आपका health ministry के द्वारा ठीक है तो देखो मैं चीजों को एना ऐसे link करता हूं मैं हर कभी कोई सी भी चीज नहीं बताता हूं क्योंकि मुझे पता है कि अगर आप फाल्तु की चीज एक दम से गर मैं बताने लगूंगा तो शायद वो आपके लिए याद करना मुश्किल हो जाएगी ठीक ह तो प्लीज कोशिश करा करो आप भी कि चीजों को ऐसा link करे कोई उनसे यहाँ पर पढ़ो ऐसा नहीं हर कुछ यहाँ पर बता रहा है उससे याद आ रहा है वो बता रहा है ठीक है चलो आगे बढ़ते है अच्छा एक चीज और बता दता हूं मुझे comment में से अब भी एकदम जिसका capital है बाकू और अजर्बाइजान और तजाकिस्तान मलेरिया फ्री हो चुका है ठीक है अब में एक मेरा knowledge भी दे देता हूं लिंपिटिक फिलिरिस अब भी दो country ने अब भी यहाँ पर हटाया था एक थी आपकी बांगलादेश ठीक है और दूसरी थी आपकी कौन सी लाओस जो कि आपकी आसियान की अब भी चेयर में ने ठीक है कौन बोल रहा है सर मेरे comment से याद है हाँ मैं comments भी देख रहा हूं यां tension मतलो मैं चीजे देख रहा हूं comments से आपके देखते रहता हूं देखो 75 out of 25 initiative क्या है इसमें यहाँ पे 2025 तक 75% hypertension के सिकार हो जाएंगे ठीक 75 million यहाँ पे I guess हो जाएंगे ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं next question की तरफ बढ़ना है भारत का first national sport university कहाँ पे develop हो रहा है बहुत जादा important question है क्योंकि भारत का है तो यह direct question आपके exam में पूछा जाने वाला है बताओ कहाँ पे होगा कौन बताएगा गांधी जी चारवी गांधी सबसे पहले अंसर दिया विव्यान शु भाटिया ओके ठीक है इंडिया का first ever national sport university कहाँ पे आ रही है तो यह आ रही है आपके मनीपूर में ठीक है मनीपूर का मैंने अब भी आपको बताया था मनीपूर का capital है आपका इंफाल ठीक है एक चीज में आपको और मनीपूर से बता देता हूं मनीपूर में अब भी हाली में एक नीमोनिया यहां पे लॉंच किया गया था जैसे आपको पता है कि pneumonia है काफी हाँ पर बड़ी बिमारी है तो pneumonia μοpie उसके बाद और क्या हूँ आपको अचा आपको एक पता होगा दिव्यांग लोगों का ठिके जो पैरल होते हैं उन लोगों के लिए भी आप एक इसपोर्ट developers आप इसपोर्श और उपन की जा रही है वो कहा पर की जा रही है वो की जा रही है both यप्रदेश में और ग्वाहलियर कको city of music भी कहा जाता है यह मैं नहीं कहता है यह आपका UNESCO कहता है ठीक है और आपका city of literature किसको कहा जाता है यह कहा जाता है कोजी कोड़े को यह मैं नहीं कहता है यह भी आपका UNESCO कहता है ठीक है चलो आगे बढ़ता है next question है आपका scheme से related ठीक है बहुत सारे लोग यहाँ पर बोल रहे थे सार scheme वाले questions आते हैं तो यार मैं continuously दो-दो questions ले रहा हूँ आपके schemes के ठीक है आप tension मत लो जितना होगा मैं आपको बता दूँगा और जो-जो important होगा वे उमें नहीं छोड़ूँगा ठीक है sorry आपसे पूचा जाएगा कि PM विशकर्मा scheme किन लोगों से related है क्या ये students से है क्या ये women से है entrepreneur से है या फिर artisian से है ठीक है आपसे ये question भी statement में पूचा जा सकता है कि विशकर्मा scheme कब launch की गई थी तो ये point भी आपको याद होना चाहिए और आपकी ये किन से related है ये है आपके artisian से related ठीक है तो please इसको याद रखेगा artisian से related है ठीक है अगर मैं आपसे बात करूँ आपको ये भी पता होना चाहिए misty scheme के बारे में ठीक है ये मैं आप नहीं बताऊँगा misty scheme किस से related है, ठीक है, क्या ये students से है, क्या ये trees से है, ठीक है क्या ये OBCs के लिए है क्या ये फिर mangroves के लिए ठीक है, अब तो बता दो या, ठीक है mystery scheme बहुत हो गया, ठीक है आगे बढ़ता है next question आपको बताना है, इंडिया की first long range revolver ठीक है, हम लोगों ने बहुत बार discuss कर लिए, आप ये समझो भारत की यहाँ पे long range revolver कजब बनाईए थोड़ी सी बड़ी बना देता है ठीक है, यहाँ से निकलेगे आपकी गोली ठीक है, और इसका अंसर क्या होगा, इसका अंसर होगा आपका प्रभल, ठीक है, तो प्रभल है आपकी इंडिया की first long range revolver, जो कि आपकी बहुत बार exam में आपे पूछी जा सकती है, अगर मैं आपसे बात करूँ, यह कहाँ पे आपकी start की गई है बनना, तो यह start की गई है कानपूर में, ठीक है तो यह point भी आपको याद रखना है अच्छा, एक चीज में और बताता हूँ, आपको बहुत बार आपने news में सुना होगा AK203 ठीक है, इसकी यहाँ पे आपको पता है कि यह कहाँ पे इसकी जो एक facility लगाई गई थी, वो लगाई गई थी आपकी अमेठी में, ठीक है अमेठी कहाँ पे, अमेठी आपका UP में ठीक है, तो यह सारे गन वगेरा की चीजे UP में ही हो रही हूँ, ठीक है अच्छा, मुझे बताओ, आर्मी डे का कहाँ पे होगा आर्मी डे का celebration कहाँ पे होगा यूपी में कहां पे होगा वो बताओ कानपूर का कट्टा चलो आगे बढ़ते हैं 24th question number पे हम आ चुके हैं 24th का answer आपको बताना है कि अदित L1 ये वाला question तो यार आएगा अदित L1 वाला question आएगा आपको पता है अब भी यहां पे successfully यहां पे पहुच चुका है वह हमारे L1 पे L1 यहां पे क्या है L1 है आपका language point ठीक है language point का मतलब क्या होता है आप यह समझो यह आपका sun है यह आपका अर्थ है इनके बीच में जो points होते हैं उनको यहां पे languages point यहां पे कहा जाता है तो इसको कहां पे भेजा गया है इसको भेजा गया है आपके language point 1 पे ठीक है अगर मैं आपसे बात करूँ कि आपका यह कौन से उससे भेजा गया था रॉकेट से तो यह भेजा गया था आपका P.S.L.V.C. 57 है ना 57 ही था ना और श्री हरी कोटा से यहां पे भेजा गया था और आपको पता होगा कि तमिल नाडू में ठीक है second space port यहां पे आ रहा है ठीक है अब आपके दिमाग में आएगा अच्छा इसको भेज तो दिया है बट यह study क्या करेगा आप बता सकते हो क्या यह चलो बताई देते हैं आपको यह study करेगा आपके Corona को ठीक है वो वाले Corona नहीं यह आपका जो Corona होता है आपका जो Sun का उसको यहां पे study करेगा यार यह pen को क्या हो गया Corona लिखने से हो गया कि है इसको ठीक है इसप्सक्राइक चरण और आपका फोटो स्वेयर होता है वैस्सके हमारा एकमाच्मॉसप्वेयर होता है ठीक है आप यह दोणों जानकर डखो Corona और आपका फोटो स्वेयर को यहां पर करने में थूला वाला अगे बढ़ता है इसका अंसर आप बताओ, थोड़ा सा पानी पी लेते हैं आपको बताना है, 2023 का FIFA Women's World Cup किसने जीता और ये question आप लिखके ले लो, 100% आएगा, ठीक है, कितना परसेंट, 100% क्योंकि आप सोचो ना, जब FIFA यहाँ पर इतनी बड़ी बॉड़ी है, तो आपसे question क्यों नहीं पूछेंगे जल्दी से बताईए, किसने जीता था आपका FIFA Women's World Cup, कौन बताएगा ये जीता था आपका भाई साब, Spain ने, ठीक है, और ये first time जीता था, I guess, ठीक है तो first time जीता था, Spain ने, और हराया किसको था, ये हराया था England को, ठीक है आप सोच सकते हैं, England को यहाँ पर हराया गया, और इसका mascot क्या था, अगर आपसे in case mascot पूछ लें, तो mascot था आपका तजूनी, ठीक है, अगर मैं आपसे बात करूँ, कि FIFA World Cup FIFA World Cup, जो आपका mains का होता है, वो किसने जीता था, वो जीता था आपका, अर्जेंटीना ने, ठीक है याद होगा, वो match MWP वाला, मैसी वाला, ठीक है, और यह कहाँ पर हुआ था, यह हुआ था, आपके कतर में, ठीक है, अब बहुत सारे facts आपको याद रखना पड़ेंगे, आपके exam के लिए, आपको conscious mind में सब चीज़े यहाँ पर याद होनी चाहेगे, ठीक है, चलो, अच्छा मुझे एक चीज और बताओ, कि इस बार का जो, बैलेंडी और अवोर्ड है, वो men's में दो मिला मेसी को, मेसी भाईया को, ठीक है, और आपका female में किसको मिला है, वो आप मुझे comment section में बता दो, चलो, मैं ही बता देता हूँ, बॉन माटी, एटीना बॉन माटी को मिला है यह, अरे, sorry, sorry, Argentina नहीं था, France था यह, गलत हो गया, गलत हो गया, अरे, रुख जाओ, रुख जाओ रुख जाओ, sorry, France था यह, flow flow में गलत हो गया, Brazil निकल गया, ठीक है, sorry, गलती हो गई है, यार एकदम से comment देखा मैंने, किया यह क्या हो रहा है, France, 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 ठीक है, thank you so much, okay, चलिए, clear हो गया, France को अराया था, वो एकदम से flow flow में Brazil निकल गया, ठीक है, चलो, आगे बढ़ता है, next question आपको बताना है, भारत का first 3D printed post office कहां पे यहां पे आया है, ठीक है, कौन सी city में आया है, जल्दी से बताएए, ठीक है, चलो, अगर मैं आपसे बात करूँ, आपको पता होना चाहिए, कि जो 3D printed post office है, वो कहां पे आया था, तो वो आया था आपके बैंगलेरू में, जो हैदराबाद लगा रहा है, वो बिल्कुल यहां पे गलत लगा रहा है, ठीक है, तो बेसिकल यह बैंगलेरू में आया था, आपको यहां पे पता होना चाहिए, और बैंगलेरू में आपकी क्या हुई थी अब भी हाली में, यह हुई थी आपकी coffee conference, ठीक है, और मैंने आपको बताया भी था, coffee में सबसे उपर कौन है, वो है आपका ब्राजील, और बारत है आपका 6th number पे, ठीक है, एक question बताओ, Amaze 28, यह भी आपकी एक 3D building है, यह कौन से state में आई थी, यह मैंने आपको बताई थी, कौन से state में आई थी, यह बताओ आप, और आप एक चीज़ और बताईए, 3D temple, यह कौन से state में आया था, तो यह आया था आपका तिलंग गाना में, ठीक है, और Amaze 28 कहां पे आई थी, आपकी कैरला में, ठीक है, यह एक 3D building है, और 3D temple अगर आपसे पूछ ले, तो यह आया था आपका तिलंग गाना में, ठीक है, चलो, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, नेक्स कोश्चन की तरफ बढ़ रहा हैं हम लोग, 27 नमबर, आपको बताना है, लिकार अगर मैं आपसे बात करूँ, पहले आपको यह पता होगा कि खादलूंगा था, ठीक है, खादलूंगा सबसे बड़ा यहाँ पर मोटरेवल पास था, अगर मैं बात करूँ, अगर आप अब भी भी खादलूंगा जाओगे, तो महाँ पर बोर्ड लगा हुआ है कि वर्ड क सबसे हाइस मोटरेवल पास है बट ये गलत पार, ठीक है, सेकंगर आपसे बोल दें कि अच्छा, उमलिंгला होगा, ठीक है, तो उमलिंगला भी अब यहां पर नहीं है, ठीक है, वर्ड का सबसे हाइस मोटरेवल पास कौन सा है, तो वो है आपका लिकारूंगला फुक्छे ठीक है और ये कहां पर आएगा ये आएगा आएगा आपका लदाख में ठीक है clear है अच्छा आपको मैंने बताया था सबसे बड़ी highest airfield ये कहां पर आ रही है ये आ रही है आपकी नायोमा लदाख में ठीक है एक point और मैं बताता हूँ जिसा आपको पता है कि हमारे जो अच्छा में करोणाम ये ये आपके लदाख में ने exist करा अगे बढराता है । नेक्स्हएं आपको बताना है किह बी हाली में फर्स्ट उद्ध्योग्रतन अबॉर्ड किसको को कि और मारे जोबाएनिक्स्याब्ग इसलों ने सीरव क्या सदोटा था में पित्ध्भरेमें को दिया गया ठीक है यह आपका महराश्च सरकार के द्वारा दिया जाता है आपको यह भी याद रखना है तो यह अवाट किसको दिया गया अजीम प्रेम जी रतन टाटा आनंद महींद्रा एन आर नारायन मूर्ती अंसर बताईए जल्दी जल्दी बताईए ठीक है अचा आप मैंको ऐख चीज और याद आगई अब भी कैमल से आपको एक चीज याद रखना है 2023 यह आपका कौनसा यह था यह था आपका इंतरनेशनल एर ओफ माईलेक्स ठीक है अगर आप से 2024 2024 पूछ लें, तो यह होगा आपका International Year of Camelites, ठीक है, अगर आपसे 2025 पूछ लें, तो यह होगा आपका International Year of Glacier Prevention, यार मैं एकदम से आपके कमेंट देखता हूं, तो मुझे चीज याज आज जाती है, ठीक है, तो Camelites से आपने बिल्कुल सही बताया, चीजों को लिंक करा, आगे बढ़ें, Camels, Camels, ओके, इसका अंसर क्या होगा, इसका अंसर होगा आपका Ratan Tata जी, ठीक है, Ratan Tata जी को अब भी हाली में, उद्योग Ratna Award मिला है, और यह महराज सरकार के द्वारा यह दिया जाता है, आप इसको याद रखेगा, चलो, आगे बढ़ते हैं, आपको बताना है, अभी हाली में, फर्स्ट इंडियन यहापे कौन बने, आफ्टर विश्वनात आनन जी, ठीक है, जिनने अभी हाली में, वर्ल्ड चेस कप यहाँ पे जीत लिया है, जल्दी से बताईए, विश्वनात आनन का मैंने आपको एक दिन यहाँ पर बताई थी, किया आपके खेल रतना वाड वाले, फर्स्ट इहाँ पे वो कौन थे, वो थे आपके विश्मनात आनन जी, ठीक है, आपको बताना है कौन बने, तो यह बने आपके आर्प्रगनंदा, ठीक है, और इनने किसके साथ यहाँ पर मैच कहला था, यह मैच कहला था, मैगनस कालसन के साथ वर्ल नंबर वन के साथ ठीक है बेसिकली इनको भी पसीना पसीना कर दिया था दो ड्रों यहां पे लिये थे ठीक है आर प्रगनंदा ने काफी एक बहुत important player है भारत की तरफ से और काफी जादा intelligent ही है वैसे तो chess खेलते है ठीक है ठीक है तो याद रखेगा आर प्रगनंदा और मेंगनेस कालसन के साथ खेलाता है यह championship यहां पे कहां पे हो रही थी यह बात आपको पता होना चाहिए यह हो रही थी आपकी अस्तान में ठीक है और अस्ताना पर रहे यह आपके कजाकिस्तान में ठीक है ये भी आप याद रखेंगे अच्छा इंकी एक sister भी है ठीक है आप ये सोचो कि दोणों घर में आपके चेस्ट प्लेयर हो तो दोणों भी 梯े खี่ल सकते हैं ठीक है तो इनकी एक sister है R वैशाली ठीक है आर विशालीन की sister है जो कि अब भी आपे third grand master बनी है female में तो ये point भी आप याद रखेंगे अच्छा आप ये बताओ कौनेरू हमपी कौन से sports से related है देखते हैं कौन इसका अंसर बता पाता है ठीक है चलो आगे बढ़ता हूँ याँ में next question आपको बताना है तो ये आ रहा है आपका कैरला में और आपको कैरला से एक चीज और याद आ रही होगी कि aging report में सबसे बुड़े इंसान कहां पर पाए जाएंगे तो वो पाए जाएंगे आपके कैरला में ठीक है तो ये point तो आप याद ही रखेंगे ठीक है अगर आपसे पूछ लें भारत का first artificial intelligence school कहां पर आया तो ये आया आपका कैरला में ठीक है एक चीज और मैं आपको बताता हूँ first artificial intelligent teacher आप सोच सकते हैं आप ये सोचिए desire to learn पर कोई आपको artificial intelligent teacher पढ़ा रहा है ठीक है आप comment कर रहे हो कुछ भी school में ठीक है और ये कहां पर based है ये based है आपका बैंगलेरू में ठीक है बैंगलेरू का आपका पता है एक airport है जिसका नाम है Campagoda airport जिसको UNESCO ने वेर्सिल अवार्ट दिया गया था ये मैंने आपको बता दिया है ठीक है आगे बढ़ता है क्या हो गया ठीक है 31 कोश्चन है आपका national space day कब observe किया जाएगा जैसा आपको पता है चंद्रयान 3 काफी जाने आपे success हुआ तो उस कारण से यहाँ पे आपका जो आपका space day है वो कब celebrate किया जाएगा तो वो celebrate किया जाएगा आपका आप बताओगा comment section कहाँ पर किया जाएगा कौन सी date को एक चीज़ मैं और बता देता हूँ चंद्रयान 3 के बारे में चंद्रयान 3 के lander का नाम क्या था ठीक है और rover का नाम क्या था आप मुझे जल्दी से बताइए क्योंकि चंद्रयान 3 से question 100% आने वाला है ठीक है अगर मैं आपसे बात करूँ जिस point पे चंद्रयान ने land किया है उस point को क्या नाम दिया गया उस point को नाम दिया गया शिव शक्ती ठीक है और कौन से rocket से launch किया गया था ये launch किया गया था MK3 बाहु बली इसको बाहु बली भी कहते हैं तो 23 अगस्ट को आपका सेलिब्रेट किया जाएगा National Space Day ठीक है और लेंडर आपका क्या था लेंडर था आपका विक्रम और रोवर क्या था रोवर था आपका प्रग्या ठीक है और इंडिया बना है first country जिसने south pole पर यहां पर अपना पर्चम लहरा दिया है ठीक है चलो आगे बढ़ते है next question आपको बताना है 26th National Conference on e-governance ठीक है आपको बताना है कौन सी city ने आपकी 26th National Conference on e-governance host की है ठीक है तो यह host की है जहांसे आप वीडियो यहां पर चल रहा है live यहां से session हो रहा है यह host की गई थी indoor से ठीक है अगर मैं आपसे बात करू indoor बन चुका है 7th Swatch City अब भी भी बापीस result आए तो indoor ही बनाए ठीक है आपको एक चीज़ और याद रखना है कि वायू सर्विक्षन में भी indoor टॉप पे था ठीक है बायू सर्विक्षन में अगर मैं आपसे बात करू आपको पता होगा indoor ने host करा था प्रवासिय भारतिय दिवस अगर आपसे exam में पूछ लें क्योंकि 2023 के आएंगे वो भी मैं आपको connect करना हूँ चीज़े प्रवासि भारतिय दिवस आपका किसने host किया था तो ये host किया था आपका indoor ने और इसके chief guest कौन थे इसके chief guest है मौहमद इर्फान अली खान ठीक है चलो याद रखोगे सर आप तो काफी clean place पे रहते हो यार आओ कभी indoor ठीक है 9 जनवरी को celebrate किया जाता है प्रवासी भारति दिवस क्योंकि गांधी जी बापिस लोट के आये थे तो इस मोके पे आपे प्रवासी भारति दिवस को हम लोग celebrate करते हैं ठीक है तो indoor में host किया गया था ठीक है चलो आगे बढ़ता है याद जो जो मुझे important याद आता है ठीक है आगे बढ़ेंगे next आपको बताना है Indian Air Force ने अब भी हाली में आपको bright star अब भी exercise यहाँ पे की गई थी ठीक है तो आपको बताना है कौन सी country में यहाँ पे यह host की गई थी कौन सी country के द्वारा host की गई थी bright star exercise कौन सी country के द्वारा की गई है जल्दी से बताईए गला दुख जादा यार पढ़ाते पढ़ाते और continue तीन दिन से आपकी class हो रही है और basically तीन और session से बड़े बड़े तो और मज़ा आएगा बढ़ हाँ मुझे दो बड़ा सा ध्यान रखना पढ़ेगा चलिए bright star आपकी जो exercise है वो आपकी कहाँ पे होई वो ही आपकी Egypt में तो please आप इसको याद रखेगा और कौन-कौन सी countries ने participate करा था यहाँ पे participate करा था USA, Saudi, Arabia ठीक है प्लस आपका Greece, ग्रीस आपको पता होगा यहाँ पे first Olympics हुए थे उसके बाद आपका कदर जिसमें आपके इस बार FIFA के World Cup हुए थे ठीक है और हमारा प्यारा भारत ने भी इसमें किया था आपको पता होगा MIG-29 में भी इसने participate करा था और आपका INS सुमेधा ने भी इसमें participate करा था तो एक बार आप वो चेक कर लिजेगा ठीक है बाकी आपको Exercise Bright Star याद रखना है ठीक है चलो आगे बढ़ता है Next question आपको बताना है कि Which of the following cities become India's first solar city बताइए First solar city आपकी कौन सी बनी है देखो ये question अगर नहीं पूचेंगे तो वो क्या पूचेंगे ठीक है ये आपकी कौन सी है ये है आपकी साची साची कहाँ पर इस्तित है साची इस्तित है आपके मद्यप्रदेश में और UNESCO World Heritage Side में भी आपका साची शामिल है ठीक है जैसा आपको पता होगा अब भी मद्यप्रदेश में election हुए थे और BJP ने काफी अच्छी बहुमत से हासिल करिकते हुए मोहन यादव जी को नया CM घोशित किया गया है ठीक है तो जो मामा जी थे आपके सिवराज सिंग्चुवान जी उनको अटा के मोहन यादव जी को नया CM घोशित किया गया है और यहां की एक famous scheme है जिसके दम पे आप election लड़ा गया था जिसका नाम है लाड़ी बहना योजना ये question आपके exam में 100% आ रहा है कि लाड़ी बहना योजना कौन से state की scheme है तो यह है आपके कौन से यह है आपके मध्य प्रदेश की तो यार आपको लेट हो गया है क्या class बंद करेंगे आप भी के 50 questions करें थोड़ा लेट हो रहा होगा आप लोगो आपने किसको vote दिया था sir चलो 35th question करते है तो कौन बना है जिसने international cricket यहाँ पे खेला है तो यह question आप लिख लो important है ठीक है कौन है लिंप मूड जैकोप इब्राहिम डैनियल मैक गे लीसा बीजी यह तो बीजी है तो यह तो हटी गई ठीक है इसका अंसर है आपका डैनियल मैक गे ठीक है प्लीज आप इसको याद रखिएगा important question है क्योंकि आपसे यह exam में पूछा जाएगा और यह कहां से थी यह थी आपके Canada ठीक है Canada के लिए I guess यह खेली थी ठीक है बट ICC ने ICC ने क्या करा इनको बापिस यहाँ पे बैन कर दिया गया ठीक है ICC ने बोल दिया transgender के यहाँ पे जगा नहीं है तो इनको यहाँ पे फिर बैन कर दिया गया अगर मैं आपसे बात करूँ ICC का headquarter कहां पर है तो यह headquarter है आपका Dubai में ठीक है अगर आपसे exam में पूछ लें कि अभी ICC ने कौन सी country के board को बैन किया है तो वो gay से आप याद रख सकते हो ठीक है first transgender चलो आगे बढ़े पूरे 50 करके ही जाएंगे सर ठीक है डन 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 50 करवाएंगे आप लोग को वैसे मेरा गला काफी जादा दुखने लगा है देखो यह question भी कितना important है कौन इसका बताएगा क्योंकि यह first Indian film maker बनी है जिनको Emmy Award यहाँ पे दिया गया है एकता कपूर, करण जोहर अनुराक कशप या फिर संजे लीला बनसाली ठीक है अगर मैं बात करूँ Emmy Award आपका जो television है उसके लिए यहाँ पे दिया जाता है काफी performing arts के लिए दिया जाता है, तो आपको बताना है कि कौन बनी है, तो यह बनी है आपकी director जिनका नाम है सांस भी कभी बहुती, जिस serial से आपे direct किया है, उनका नाम है एकता कपूर ठीक है, घर में खलेश करवाने वाली एकता कपूर को दे दिया गया है Emmy Award ठीक है, अगर मैं आपसे बात करूँ एक यहाँ पे comedian को भी दिया गया है जिनका नाम है वीरदास ठीक है, तो यह नाम भी आप याद रखेंगे वीरदास को भी Emmy Award दिया गया है in the field of comedy, और एकता कपूर को यहाँ पे director का वार्ड दिया गया है ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं next question आपको बताना है FIFA ने अब भी हाली में lift कर दिया है ban आपका football federation with the immediate effect ठीक है, कौन सी country पे अब भी ban लगाया था बट उसको बापिस से FIFA ने हटा दिया है, बताओ देखो, श्री लंका हर जगे से फस्ता है तो श्री लंका पे ICC ने भी ban लगाया था और FIFA ने भी लगाया था ठीक है, बट FIFA ने क्या करा है FIFA ने ये ban को हटा दिया गया है और FIFA जिसका headquarter कहाँ पर है, FIFA का headquarter है Zurich, Zurich कहाँ पर Zurich है आपका Switzerland में ठीक है, अगर मैं आपसे बात करूँ, श्री लंका और भारत एक exercise करते हैं, जिसका नाम है मित्र शक्ती ठीक है, मित्र शक्ती exercise करते हैं ये क्यों important है क्योंकि इसमें women's प्लस आपके जो commandos हैं ठीक है, इनने first time participate किया था, जो para commandos हैं और हमाई जो women's हैं, जो women's officer हैं उनने first time मित्र शक्ती में participate किया था, ठीक है तो please आप इसको याद रखेगा, important है तो इसका अंसर हो जाएगा आपका श्री लंका, ठीक है सिर्फ तेरा question और बचे हैं यार रुख जाओ थोड़ा सा, चलो आगे बढ़ता है what role will biomitra play in the gaganyan mission अंसर बताओ यार, फटा-फट फिर मैं बताता हूँ देखो, gaganyan mission की अगर मैं बात करूँ आपसे gaganyan mission की अगर मैं आपसे बात करूँ तो basically ये आपका, कितने लोगों को यहाँ पे लेके जाएगा, ये लेके जाएगा तीन crew members को ठीक है, around 400 km तक यहाँ पे लेके जाएगा ये, ठीक है और ये जो humanoid robert यहाँ पे किया गया है, जिसका नाम क्या है, इसका नाम है वायोमित, ठीक है, तो basically ये क्या है ये आपका एक space-faring humanoid robert है, ठीक है, तो आप इसका नाम याद रखिएगा, आप मुझे ये बताईए, कि मतस्य 6000 क्या है, देखते हैं इसका अंसर कौन बताएगा, जिसने बताया ना यार, वो बहुत जादा intelligent है फिर तो, आपका फिर IB निकल रहा है, current of air तो निकल रहा मतस्य 6000 क्या है देखो मैं बताता हूँ मतस्य 6000 क्या है मतस्य 6000 क्या है मतलब ये पानी के अंदर यहाँ पे जाएगा 6000 फिट तक और यहाँ पे चीजें यहाँ पे explore करके आएगा, इसमें यहाँ पे लोगों को लेके जाएगा, जिसका नाम है मतस्य 6000 सबमरीन कौन बता रहा है Deep Ocean Mission ना, वो सही है, सही है, बिलकुल सही है ठीक है मतस्य 6000 आप याद रखेगा ये important है बस, ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं next question आपको बताना है अभी हाली में कौन सी कंपनी को महारतन से यहाँ पे सम्मानित किया गया है, ठीक है तो अगर मैं आपसे बात करू total महारतन कंपनी कितनी होती है तो total अभी भारत में महारतन कंपनी हैं 13 ठीक है, तो आपको बताना है अब भी हाली में तेरवी महारतन कंपनी कौन सी बनी है और ये question आपसे 100% पूछा जाएगा ठीक है चाहे आप CDS देख लो, NDA देख लो, CAPS देख लो, चाहे आपके state PSC के exam देख लो, banking देख लो आपको महारतन का knowledge होना चाहिए ठीक है क्योंकि ये categories यहाँ पे divide होती है महारतन, मिनीरतन, नवरतन, तो ये सारी categories यहाँ पे divide होती है तो आपको बताना है महारतन कंपनी का status किसको दिया गया है ये दिया गया है आपका oil को, oil India Limited को और total आपकी 13 महारतन कंपनी है, ये भी question आपसे पूछा जा सकता है आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, चलो next question है आपका PM USHA scheme, देखो एक question और आगे आपका scheme से related PM USHA scheme जो recently news में थी, वो आपको बताना है ये किसके लिए है mangrove conservation के लिए तो misty scheme है ये तो भूलना मत्यार, ये तो किसी ना किसी के set में आएगा PM USHA scheme के अगर मैं बात करूँ तो ये basically किसके लिए है, ये आपके education के लिए है इसका यहाँ पर अगर हम full form की बात करें, तो प्रधान, मंत्री, उच्चतर, शिक्षा, अभियान तो इसका full form है, और इसका क्या मतलब है, कि हमें higher education को यहाँ पर, जो गाउँ गाउँ है उसमें भी higher education को develop करना, तो PM USHA scheme आप याद रखेंगे, ये question भी आपसे exam में पूछा जाएगा आपसे direct यह question आएगा, कि PM USHA किसके लिए है, तो आदे तो समझेंगे यार, women's के लिए है women's के लिए नहीं है, ये higher education के लिए है, ठीक है, चलो, सिर्फ 10 question और फिर आप सोज आना 12 बच्चों किये वैसे भी, ठीक है चलो, आगे बढ़ते हैं आगे बढ़े, हाँ, इस रो और कौन सी space organization ने अब भी हाली में, Lupex नाम का यहाँ पे mission स्टार्ट किया है, जो की 2024 में यहाँ पे launch किया जाएगा, आप से direct question पूछा जाएगा, Lupex, ठीक है, Lupex आपका कौन सी country के द्वारा launch किया गया है, ठीक है, एक तो हमारी है प्यारी इस रो, ठीक है, और कौन सी है, और है आपकी jack सा, ठीक है, अचा किस-किस ने आपका CAPF का paper दिया था, तो आप से question पूछा गया था, निसार, निसार किस-किस ने किया है, तो यह किया है इस रो, प्लस आपका कौन है, प्लस आपका NASA, ठीक है, तो Lupex क्या है, पहले त पूनर रोवर है, ठीक है, जो कि एक रोबोटिक जैसा है, और यह आपके South Pole पे जाएगा, ठीक है, South Pole, Moon पे जाएगा, दुआजार चोबीस में, ठीक है, तो आप यह याद रखना, Lupex क्या है, और यह Isro और Jaxa, मतलब आपकी India और Japan मिलके कर रहे हैं, ठीक है, तो याद रख केट में आया था, Jaxa, Japan की है, ठीक है, चलाएगा, नेक्स कोश्चन है, आपके मासी पोर्टल, ठीक है, मासी पोर्टल की अगर मैं बात करूँ, तो आपको बताना है, कि यह कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा डेवलप किया है, ठीक है, यह वाला कोश्चन भी पूछा जाए कि मासी पोर्टल, आपका कौन सी मतलब मिनिस्ट्री के द्वारा किया गया है, मिनिस्ट्री ओफ वूमेंड चाइल्ड डेवलपमेंट, मिनिस्ट्री ओफ लेबर, मिनिस्ट्री ओफ होम, मिनिस्ट्री ओफ एजुकेशन, जल्दी से इसका अंसर बताईए, ठीक है, अगर मै टेंक्स टीम, I have cleared SSC CGL 2023, तीन सितारे यहां पर लग चुके हैं, तो यह कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा किया गया है, यह किया गया है, मिनिस्ट्री और वुमेन एंड चाइल डवलपमेंट के द्वारा, तो प्लीज आप इसको याद रखेंगे, यह बहुत इंपॉर्टेंट कोश्चन है, यह कोश्चन भी आपके एक्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है, चलो, आगे बढ़ते हैं, 43 कोश्चन, बहुत इजी कोश्चन है, इस कंसर आप फटा-फट बताओ, जल्दी से बताईए, आपको बताना है कि वाईू सर्विक्षन में कौन सी सिटी ने अभी टॉप किया है, भुपाल, इंदौर, पुने, या फिन, नागपूर, ठीक है, तो वाईू सर्विक्षन में किसने टॉप किया, जिसने स्वच्च सर्वेक्षन में भी किया, तो first आपका आया कौन सा indoor, ठीक है, second आया आपका आगरा, और third आया आपका थाने, ठीक है, तो तीनों आप याद रखेंगे, और स्वच्च सर्वेक्षन में भी आपका top पे रहा indoor, ठीक है, और e-governance भी किसने होस्ट किया, ये भी होस्ट किया indoor ने, आगे बढ़ता है, 44th आपको question बताना है, who has been honored with the Lokmane Tilak National Award, ठीक है, Lokmane National Tilak Award किसको दिया गया, easy question है, ठीक है, जल्दी से बताओ यार answer, Lokmane Tilak National Award किसको दिया गया, कौन बताएगा इसका answer, ठीक है, तो ये दिया गया था, नरेंद्र मोदी जी को, ठीक है, नरेंद्र मोदी जी को दिया गया था, Lokmane Tilak Award, और अब भी तक, अगर मैं बात करूँ कि, total international awards कितने मिल चुके हैं, तो I guess ये 13 से 14 यहां पर मिल चुके हैं, ठीक है, तो आप मुझे comment में बताएगे, order of Nail, ये कौन सी country के द्वारा, ये award दिया गया था, ठीक है, एक आप और बताएगा, order of logo हू, ये कौन सी country के द्वारा, मोदी जी को सम्मान दिया गया था, ठीक है, तो दो बतादो बस, दोनो important है, बाकी मैंने आपको कल भी बताएथे, चलो आगे बढ़ते हैं, 45th question है, आपके लिए कौन बन चुका है, second highest longest serving cm in the country, ठीक है, आपको बताना है, कि सबसे ज़्यादा अब भी तक 10 नवर यहाँ पे किसका हो चुका है, वो आ चुके हैं second number पे, पहले तो मैं आपको बता देता हूँ, first number के cm कौन है, जो सबसे ज़्यादा यहाँ पे cm रह चुके हैं, ठीक है, यह हैं आपके पवन, चैमलिंग, और यह कहां के cm, यह हैं आपके सिक्किम के, ठीक है, और 5 बार यह cm मन चुके हैं, second आपके कौन, second है आपके नवीन, पटनायक साब, उडी साब, ठीक है, third कौन है आपके, third थे अब आचुके हैं, जोती बासु, ठीक है, मतलब नवीन पटनायक जी ने, जोती बासु जी को, overtake कर दिया है, और बन चुके हैं, सबसे लंबे यहाँ पे cm, ठीक है, तो जोती बासु कहां के थे, यह थे आपके West Bengal के, ठीक है, आगे बढ़ें, आगे बढ़ता हैं, चलो, next question है आपका, इंडिया ने अब भी हाली में, secure करिये, कौन सी position, World Championship Juniors 2023 में, ठीक है, आप से यह question पूछा जाएगा, कि ISSF का headquarter कहां पर है, पहले तो वो बताओ मुझे, ISSF का headquarter कहां पर है, यह है आपका Munich, Germany में, प्लीज याद रखना यार, important है, मुझे 100% लग रहा है, यह headquarter आएगा, ठीक है, और एक चीज में और बता देता हूँ, कि यह जो आपकी championship हुई थी, यह कहां पर हुई थी, यह हुई थी आपकी South Korea में, ठीक है, South Korea में हुआ था, और first पे कौन रहा था, first पे रहा था China, और second पे रहा था हमारा प्यारा भारत, ठीक है, second position पे था हमारा प्यारा भारत, तो आपको याद रखना है, second पे आया भारत, first पे था चाईना, और ये हुई थी आपकी South Korea में, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, next question आपको बताना है, और ये question 100% आपके exam में आ रहा है, कितना percent, 100%, क्योंकि आपसे पूचा जाएगा, UNESCO का Asia Pacific Cultural Heritage Award, जो की कुईसी railway station को मिला है, आपको बताना है वो कौन सा railway station है, ठीक है, तो वो कौन सा railway station है, वो है आपका Bikula railway station, जो की मुंबई में स्थेत है, ठीक है, मुंबई में स्थेत है, याद होगा आपको, मॉंबई में स्थे थे आपका Bikula Railway Station और यह कितने साल पूराना है मैं आपको बताओ, यह आपका 169 years old ठीक है, आप सोच सकने 169 साल पूराना है आपका Bikula Railway Station और इसको अब भी हाल हिमें UNESCO ने Asia Pacific Cultural Heritage Award यहाँ पर दिया गया है, ठीक है और award वाले question बहुत बार आपके exam में पूछे जाते हैं, ठीक है, अच्छा आपको ये बताना है, global maritime summit कहाँ पे होई थी, ठीक है, ये होई थी Mumbai में, ठीक है, 141st meeting कहाँ पे होई थी Olympics की, ये भी होई थी आपकी Mumbai में, ठीक है, तो ये सारे Mumbai के आपको facts भी पता होना चाहिए, और आपको बताना है कि Atal Setu Bridge, ये कौन से state में inaugurate किया गया Modi जी ने, देखते हैं, इसका अंसर कौन बता पाता है, चलो आगे बढ़ता है, next question आपको बताना है, recently launched, what is the name of world largest private satellite, ठीक है, हमने यहाँ पे सरकारों की, बहुत सारी सरकारों की satellites तो यहाँ पे बहुत देखी होगी, बहुत सारी satellites हम लोगों ने देखी होगी, बढ़ आपको बताना है कि private company ने यहाँ पे satellite बनाई है, और यह दुनिया की सबसे बड़ी satellite है, Jupiter 3, Saturn, Apple, Jupiter 2, जल्दी से answer करो, कौन सी है वो, वो है आपकी Jupiter 3, ठीक है, यह आपकी एक commercial, communication satellite है, ठीक है, और example आप यह समझो, किसी के हाँ पे network नहीं आ रहा होगा, तो उसने बोला, आज तो मैं खुद की अपनी satellite बनाऊंगा, और मेरे यह network ले के आऊंगा, ठीक है, तो आप उससे समझ सकते हैं, कि यह communication satellite है, ठीक है, जिसका नाम है Jupiter 3, और यह दुनिया की सबसे ब जाना अराम से मैं को भी सोना है, चलो, नेक्स्ट आपको question मनाना है, 49 वाला, इंडिया का first online gaming academy, कौन बताएगा इस concern, अब यह सोचो, online games आप बहुत खेलते होगे, PUBG वगेरा, अब तो शायद नहीं खेलते होगे, तो आपको बताना है, online gaming academy आगे यार, इंडिया में, कि कौन से state में आई है, कौन से state में आई है, सबसे पहले बताया, हमें त्यागी ने, very good, चारवी गांदी, शानू जा, ओके, यूपी नहीं है, यूपी नहीं है, यूपी वाले खेलते होंगे game, लेकिन यूपी नहीं है, इसका अंसर, केरला कौन दे रहा है, केरला भी नहीं है, बिहार किसी ने नहीं दिया, अच्छा, बिहार के बच्चे तो सिफ़ पढ़ाई करते हैं, इसलिए कोई अंसर नहीं कर रहा, बिहार, देखे, ये आपकी कहां पर आई है, ये आपकी आई है, मध्यप्रदेश में, ठेके, मध्यप्रदेश में होने वाली है, ठेके, चलो, लास्ट कोश्चन है, और काफी अच्छा कोश्चन है, जितने स्टार मार्क करना है, कर लो, क्योंकि आपको कोश्चन पूछा जाएगा, कि आई एनस किरपान, कौन सी कंट्री को भारत ने गिफ्ट कर दी है, भारत ने कौन सी कंट्री को गिफ्ट करी है, जिसका कैपिटल है, हनुई, ठेके, तो यह आपकी गिफ्ट करी है, वैतनाम को, ठेके, तो पचासफे कुश्चन तक आतक, एनर्जी तो अब भी है, बट हाँ, जो टाइम थोड़ा जादा हो गया, तो थोड़ा रेस्ट करना भी बनता है, क् कि आपके भी एक्जाम्स है, तो मिलते हम लोग नेक्स क्लास में, एक बार है इतने सारे लाइब देख रहे हो, प्लीज सेशन को लाइक कर दो, और बहुत इंपॉर्डेंट कोश्चन आपको करवाए हैं, इनको ढूडने में एफट्स लगे हैं, इनको सबसे जादा क्लास लेने में एफट्स लगे जाते हैं, क्योंकि continuously बोलना है, और बिना हसी मजाक के आपे बात करनी हैं आपसे, तो वो भी एक थोड़ा सा तफ टास्क भी होता है, बढ़ हां, मेरा नेचर कुछ ऐसा ही है, तो मिलते है नेक्स क्लास में, और ये जो PDF है, आपको मैं टेलीग्रा क्लास में जब तक के लिए अपना ध्यान रखेगा, शुबरात्री, जै हिंद, जै भारत, वन्दे मात्रा.